परेना गाल करते होए कि जदों आसमा जी बोल देंदे मैंनों तेयों लेगता कि लिप विचों जो उना दी आवाज दी मिठास है जो उना दी पंजाबी बोलन दा तरीका ते सलीका है वो सिद्धा जाके हर्ट विच दिल विच फूम जानता जी उसे उपर उना दी समझ गुर मंसार फोर इंट्रोड़क्शन ना दिन देवे उना दा प्रोग्राम सुनी है कि अज जड़ा शबत उसी डाक्टर कुल्बीर सिंगी तो सुने आसी जाल मौ का समसकर मत कागद परसार तेरे बारे इस शबत बारे उस हड़े ना डिटेल डिसकेशन करेंगे आसमा जी हो प्ल किते गुड़ मौर्निंगे किते गुड़ इवनिंगे वाहि गुरुजी का खाल सा वाहि गुरुजी की फत्य है शबद असी सुनेया मी ए और ग्यानी जी ने उदा जो असल तात्ते उसानू दास देता है असी बस कोशिश करांगे के उस तात्ते बारे थोड़ी जिनी गाल समझ लगे क्यूंके साड़ी ले गाल नू सिद्धा सामा समझना मुश्किल हो जानता है जिदों तक असी उनू बार-बार पढ़के उदे के कखर नू फ्रोल के उनू अंत्रे अस्थाई नल जोड़के नहीं वेख दे उसाड़ी अंदर लथदा नहीं असी नजम हुसेन हुरां दी संगत दे विच एवले शबद पढ़िया काफी साल हो गए ने ते पढ़न तू बाद लग़ा किया जिच कोई लिखंडी गाल हो रही है ते आपना क्योंकि तालूक पढ़न लिखंडे नाल है सो दिल कीता एदे ते कुछ लिखी है फिर एदे ते एक लेख लिखिया काफी चिरबाद हो लिख किया सी, यूट्वीब ते भी पा देता होन जो तुँ तुबारा गल हो वही थी ये लेख अपने आप सामने हा गया कि मैंनू तुँ विचकार छड़ देता सी मैंनू पूरा कर ते फे डॉक्ट साब दे नाले गाल कीती के चलो ऐसे शबद दे गाल करना है ते उ समझो के कोई तिन हफते तु ए शबद साड़े नाल ही चल रहे है या शबद ने सानू आपने नाल रखिया हुए गाले दे विच है लेखे दी so लेखे दा लफ से जड़ा होँ बड़ा इंपोर्टेंट दी बाबाई लेखा लेख जान असी लेखा करने है की आया की गया साड़े कोल किनना थानमाल जुड़िया हुए है किनना असी होड जौड़ना है साड़े स्टोर्च किनना समान पे आए जिननी वरी असी मार्खीट जाने याँ ति असी स्टोरचिक नजर मारने या, कि किना समान प्याय ति किना लेओन वाला है हुन अथे जड़े लेखे दी गाल हो रही है वो वस्ताना नहीं है इस लेखा उस हस्ती दा है जड़ी सानू कुदरत वल्लू दान होई है जिडिसानु रब बलू मिली, इस हस्ती दे विच इनना तानने, इस हस्ती दे विच इनने गुणनने, ऐस होंद दी अंदर साधियां अखां विख दियाने, साधे कान सुन देने, साधे हाथ छोक इमें सूस करतेने, साधे कार पैच सत्या यसी काम करने या, असी बोल सकने या किना वड़ा गोने साड़े को कि असी बोल सकने या असी सोन सकने हुन असी जियूंदे जम्मे असी बोलना में शुरू कीता असी सुनना में शुरू कीता कि साड़े को लेखा है कि असी किना बोल ले थे असी किना सुने या असी ते बस बोलदे चले गए आज बैठे शबद विचारन ते शबद ने चीते कराया कि कहाणी जीवन दी कुछ हो रहे ते तेरी लिखत कुछ हो रहे सो पहले ओ लिखत जड़ी असी लिखनी योनू लिखन दास आनू टांग सिखाया कि असी जो लेखा लिखना है वो असी किमे लिखना है जाल ये जड़ा हो दा एक मतलब ते है जिसना जाल हो नेट जिदे चसी किसे चीज नू फसौन रहे हैं दूसरा जाल दा मतलब है साड़ना किसे चीज नू जला देना, साड़ देना मो ए जड़ा ओ ओ इक ऐसी शेय है जड़ी सड़े अंदर है और सड़े बार भी है और मो एक ऐसा हिसास है जड़ा सानू बाकी सारेयां तो त्रोड के अपना कर लें असी कहाने आना जी ओ मोया गिया ओ उन्ने ओनू मो लेया ओ मोना जड़ा ओ है वे कि असल जो चीज होन दीते नहीं पर ओ नजरान दी मो तोखा है मो कूड़े मो चूठे ओ ही गालजड़ी ग्यानी जी ने हून कीती साड़नाल कि एजो कूड है असी ऊनू साड़ना है हुनचेड़ी चीज दिस दी नहीं पि उनू साड़ना के किस तरह ऐबड़ा मज़दार सवाल अच्छे जी असी चूठनू साड़ना है असी जो इलूजन है जो तोखा है असी उनू साड़ना है ओनु साड़ंदा टांग है विचार, संगत दे संग जुड़के, शबद नो सौनके ओदिबारे विचार करनी, और ओदे विच्चों अपने लई ए लबना के मेरे लिए दे विच की से, हुकम नामा आन दे ना जी, के हुकम नामा आज ए आया है, वो सारे पढ़ दे ने, इसी तरह साड़े मुसल्माना विचे के रोज सुबो, कुरान जरूर पढ़ो, और फिर जो पढ़े आये कुरान दे विच, ओनु सारा दिन आपने नाल रखो, ओनु पुलण ना दियो, ओन एक एक प्रेक्टिस क्यों रखी गई, क्योंके जिवें ही असी किताब बांद करनी है, जिवें ही असी कुरान बांद करना है, जिवें ही असी गरंद साब तू हटना है, ते ओद बाद असी मो दे विच फसना है, और मो सानु ऐजया फसान दिये, के सानु समझ जी नी आउन देन दी के मेरे नाल होया की यह मेरे नाल है तोखा वाप्रिया की में और जिसले समझ आँ दी ये फिर वेला लंग गया हूं मो नुँ असा साड़ना ए उद बाद उनु कसा उना ए साड़े वड़े सियाने बेठे ने उद दस सकते ने के पहले जदो सियाई बणाई जान दी सी हुंते सी बणी बणाई बजारूं लेके आने या जदो सियाई बणाई जान दी सी त्योंकि में बढ़न दी सी दीवा भल्दा सी, ते दीवे दी लाट दे उपर कोई चीज उच्छी रखी जान्दी सी, उल्टी कारके, हेठुं कालक उदी अंदर जमा हो जान्दी से, उस कालक नो प्रोसेस कारके ते फेर लिखिया जान्दा से, हुन असी अगर एक चीज नो साड देता है, ते असी उनो ओथे छड़ड़ा नहीं, असी जदों तक उनो रिफाइन करके उदी शकल बदल नहीं देनी, उदा रूप वटा नहीं देना, वो मुड के बढ़ जाएगी, वो जू असी साड के रखिये ना सुआ करके उसे सुआ ने फिर मो बन जाना, असी उस मो दा रूप बदल देना, ए शबत ता, असी की करना हैं, कि असी उनो कसाना है, उजडी असी मो नो साड के, उनो कसाके मस बनाया, मस सहाई है, मस बनाया है, ओद बाद किदे नाल? कर, कर हाथ वीए और कर करना वी असी हाथ दे नाल ही कोई काम करने है, हाथ ही साथी करनी बनाऊंदा है, हाथ ही लेख लिख दा है ते हाथे जिडा ओदे नाल जिदू असी मस बनाईए रगड के एक सा के हून सानू लिखन लई सियाईत मिल गई हून सानू लोड़ दाए कागज कागज बनेगा मत दा, मत कागद मत साढ़ी सोचे, साढ़ी सुर्ते साढ़ी विचार ली ये, साढ़ी आइडियालोजी है हून कागज जिडा ओओ ओओ चाइद है जिदे उत्ते यसी कुछ लिखी ये पर ओवर्का साफ होगे जे कागज साफ नहीं है ते उत्ते लिखत जेडी ओओ अपना माने पूरा दस नहीं सके ओस लिखत नो पढ़न लई सानो और ओस लिखत नो लिखन लई सानो कागज चाहिदा है बिलकुल साफ एदा मतलब ऐवे कि जिननी साढ़ी आइडियालोजी, जिननी साढ़ी सोच, जिननी साढ़ी सुर्त पक्की होवेगी मजबूत, साफ, सुत्री होएगी, ओनना वदिया कागज बनेगा हुन ऐस विले दे विच कीए कि साढ़े कुल बहुत सारिया थियोरिया, फिलोसिफिया, सोच या, सजियों, खभियों, अग्वों, पिछों, सारिया आ रहे हैं और इसे सारिया लई जा रहे होने और ओदे बाद वो साढ़ी अंदर जा की अपना काम कर दियाने, सानों नहीं पता लगता वो अपना काम कर रहे हैं होन दियाने, और ओदे बाद साढ़ी अपनी ऐडियालोजी की ये, वो कि ते पिछे रह जाने एसे लई हार तरम विचे के जदू सवेरे उठो, ते पहला ओस रबनू याद कर लो ते शामी दुबारा याद करो, ताके तो आड़े अंदर जो रला होया हो निकल जाए जो मो बढ़िये हो खतम हो जाए हुन असी मोनु साड के कसाया, कसा के मस बनाया, सियाई बन गई, सड़े हाथ नहीं है काम कीता हुन असी अपनी मत दा, अपनी सोच दा, अपनी विचार ली दा, कागस बनाया कर, हुन दुबारा कर आ गया, क्योंकि कर बहुत इंपोर्टेंट है कर करना नहीं है और कर हाथ वी हून साड़े को दुबारा साड़ा आगया हाथ सार साड़ी सुर्थ पे साड़ी समझे साड़ा consciousness जदू तक सानु ऐस समझ नहीं आएगी कि ऐस हाथ की है और की कर सकता है ऐह हाथ थे जो सब कुछ लिखता है ऐह हाथ थे जो जुलम करता है ऐह हाथ थे जो त्रौ करता है ऐसे हाथ विच्चों सब कुछ होनता है ऐह दी सानु सार होनी चाही दिये ऐना हथां दे नाल करन हार ने जड़े उनना दी करनी असी आपने खातेज पानने का ऐह हाथ ने जड़े करन हार ने ते एई हत ने जड़े सामपनहार में एना हत्थां दी स्यान होनी ज़रूरी है ते असी सानु स्यान होवे आपनी करनी दी क्योंके हत निशान ने करनी दा करनी दी स्यान होवेगी ते फेर ही साड़े कुल एक चीज तियार हो जाएगी असी आप तियार हो जावांगे कि हून असी अग्य की करना है सड़कुल सुर्थ मत आ गई सड़कुल कागज आ गया सड़कुल सियाई आ गई हून सानुचाईदा है कलम भाव कलम कर भाव की ये प्यार मुहबबत इक दा दूजे दिनाल एक एहसास दा रिष्टा जजबा येनि भाव वो चीजे जो सड़े जिन्दा होन दा निशान है जो सड़े ज़ प्यार नहीं है ते यसी जिन्दा ही नहीं है सड़ी होन है ही नहीं जो सड़े वीच प्यार नहीं है क्योंकि खुद्रत ने सानु प्यार दे नाल बनाए, बड़ी प्रीत दे नाल बनाए, उने सानु अपना रूप दित्ता है, ते भावदा सी कलम बनाने, होन साधी अंतर अगर प्यार नहीं होएगा, ते असी जो लिखांगे, तो नफरत फिलाएगा, असी जो लिखांगे और लोका नो पाड़ेगा, लोका नो गिजोगेगा, जोड़ेगा नहीं, इकठा नहीं करेगा, सांज नहीं बनाएगा, कुल खलकत नो इकाईद दे विश नहीं लेकि आएगा, भावदा सी कलम बनाना है, और भावदा कलम बनान लई, सानु पहले आपने अंदर, उन तो प्यार और हिसास और जजबा पैदा करना पाएगा, एमें थोड़ी यसी उठके ते लिखना शुरू करने आगे, हुन देखो कि किन्नी तियारी हो रही है, चित लिखारी, चित जिड़ाव सड़ा चेता है, सड़ी या दाश्ते, मेमरी सड़ी, सड़ा दिल और दिमाग वी चित है, उसी कहने या मेरे चित चित है विची नहीं सी, यानि मेरे दिमाग विच दिल विच यादी मेनो नहीं सी कुछ हो, चित लिखारी, सड़े कॉंशियसनेस ने लिखारी बढ़ना है, मैं लिखारी नहीं बढ़ना, जे मैं लिखारी बढ़ना, जे मैं लिखारी ब साड़ा एक चेता है जड़ा साड़ा सब्दा वखरा वखरा है एक के जड़ा साड़ा सब्दा सांझा है असी ओस सांझे चेते दे बारे लिखना है ओस सांझे चेते नू लिखारी बनाना है गुर पुछ गुर जड़ा ओएक ठांगे असी गुर दी पड़त गुरू भी कारके कारने या और गुर तरीका भी ये, टांग भी ये ओ चाजे लिखन्दा लिखन्दा जड़ा तरीका है, लिखन्दा जड़ा चाजे ओ भी गुर है होन असी लिखना की है पहले सानू पुछना पाएगा गुर्ट, साढ़ी सोच और आइडियालोजी लिए असी और नो पुछना है कि तूँ की लिखना है जिसना असी कोई चीज भणाने आते असी और नो मार्कीट करना है तो पहले असी सोचने है कि ये नो खरीदना किन्ने में असी किदे ले ये ऐए चीज भणा रहे है कौन-कौन आएगा खरीदेगा जिनने खरीदना है ओदे कुल पैसे किन्ने न है असी केडी क्लास ले एक समान तियार कर रहे है ऐस सारे चीज आँसी सोचने है ऐसे तरह लिखत है सो लिखत लिखन ले भी सानू पहले सोचना पहेगा कि मैं किदे ले लिख रहे हाँ कि मैं बादशावानू, हाकबानू, मालकानू होशकरन ले लिख रहे हाँ फिर तो मैं किसी इदे लिखांगा ओना दी शांच गजला लिखिया जानगी या या मैं आ, निमाणी, माडी, खलकते जेड़ी, ओदा संग बाणके, ओना दा साथ देना चानना वाँ आपनी लिखत राई, ते फिर लिखत रंग फरक होएगा, फिर लिखत वेचन लईनी होएगी, फिर लिखत होसला बननली होएगी, सानु ये पुछना पाएगा, आपने आपको लूँ, आपने चित-चेते को लूँ, आपनी आइडियालोजी को लूँ, आपनी सुर्थ सार को लूँ, और फिर गुर पुछ, पुछ लिया, लिख, होन लिख, कामवोख नी गया, बिचार, वो लिखे हो, इनु जरा फिर पढ़ रहे हैं, ओस लिखन दे अमल दे विच, केडे, केडे, अमल दे विच, ओ लिखारी लंगिया, शबत किस तरहां बाण गया, शबत एवे नहीं बाण गया, सो एवी ते लेखाई है, जो साड़ा लेखा पिया करता है, एवो लेखाई जिन्नों आज जैसी सारे बैके पढ़ने आपए, ए लिखत बढ़े किसरा लिखारी आप सानू टांग दास देता, के देखो, असा एंज लिखिया, तुसी एंज लिखो, ते तोड़ा लिखिया पढ़े आजएगा, तोड़ा लिखिया भी गाया जाएगा, तोड़ा लिखिया भी सारे सुनन घे, तोड़ा लिखिया भी दूजाले सुख बढ़ेगा. और जड़ी सब तों बड़ी खायश हर इनसान दी है कि मैं हमेशा रहा मैं हमेशा जिन्दा रहा मैंनो मौत ना आव मेरे मरं तो बादवी लोग मैंनो याद करन ओ खायश पूरी हो जाएगी क्योंकि मर्दा इनसान है मनुक मर्दा है उदी करनी नी मरते ते लिखत मनुखती करनी है लिखत तुनों मी वेखन दिलो है कि लिखत निरा कागज उते लिखना नहीं है लिखत साड़ी करनी, साड़ी प्रक्टिस है, साड़ा अमाल है सड़ा सुनना लिखत है, सड़ा बोलना लिखत है, सड़ा विखना लिखत है असी जो भी करने या पूरी है आती हो सारी लिखत है असी सारे कुदरत दी लिखत है वड़े लिखारी दी ते उस वड़े लिखारी दी लिखत चुँए निकिया लिखता निकलिया हुन साड़ी करनी, साड़ी लिखत बंग सी पर सानु आपनी लिखत नु लिखके बिचारना पहने बार-बार उदेते गोर करना पहने अन्य एह सारी तयारी साड़ेक्वल हो गई जाल मो, मो नु असी साड़ेया कस मस्कर असी उसा के स्याई बنाई मत कागत, अपनी सोच, अपनी ऐडियालोजी, अपनी विचार लीदा कागस बनाया कर सार अपने हाथ नूँ, अपनी सुर्थ बनाया, अपना तत सत बनाया भाव कलम कर, प्यार दासी कलम बनाया चित लिखारी, क्योंके मैंनू असी कड दितता सी ना अंदरू ओ मैं ही मो बढ़ान दी ये न सो असी मैनू ते साढ देता सी होन मैं ते अंदर रई नी चित बचिया सो चित लिखारी मैं दा इंकार करके लिखारी बढ़े है गुर पुछ लिख बीचार पुछ आपने आपनू लिखन दा ठांग बढ़ा लिख और लिख के बिचार होन अग्य वड़ा काम आ गया तियारी सारी हो गई लिखना की लिख नाम नाम लिख साला लिख लिख अंत ना पारावार तू लिख दियां फोरण अस्मान दे उत्ते या तोर तर्ती दे हेठा पताला विच मात जा असी केन्या में ओ काम करना है जिड़ा कदे किसे न कीता होगे ऐस चहान विच ऐसा कोई काम नहीं है हर वेला अपने आप दे विच कुछ न कुछ करदा है हर वेले दे जी अपने अपने हिस्से दा सीर पौंदेने अपने अपने हिस्से दा काम आपने आपने वेले देविच करते हैं असी तुसी असी सारे बेठे हैं आसी समझ रहे हैं जो काम असी कर रहे हैं तो पहले कदी किसे नहीं कीता एंज नहीं है या असी सोचने है कि साड़े बाद जिनना ने आना है उनना ने किते है काम करना है हो सकते हैं साधे तू बहुत वधिया काम करा न हो सकते साधे तू पहले साधे तू बहुत वधिया काम कारके गई होन ऐही सोचे जर्मोनww साड़ती जिदु असी कहने या लेख नाम के नाम लिखना है तो ते फिर सानु दूजयानो निधना बंध करना पाएगा क्योंकि नाम सानु साड़े वक्रे नादे विच्छों बार कारते हैं ते नाम साड़ी सांजी पचाने साड़ी सांजी शनाकते असी अपने अपने नादे विच कैध होई होने असी अपने अपने नादे विच बंध होके जिन्दगी गुजारने है लेकिन जिन्दु असी नाम दे जीवन विच ओने या तियो सानु अजाद कर देंदे उस सानु खु पुष्षी दे दें दे सानु जिन्दगी दे दें। नाम ग्यान है। नाम एल्व है। असी पहले भी गल कीती सी नाम दे बारे। कि जदू इसलाम दे मताबिक जदू रब ने आदम नू बनाया मिट्टी दे नाल ते फरिष्टियान ने किया कि एनू सजदा करो। बता टेको। ते फरिष्टियान ने किया कि ए ते जमीन ते फोन कराबा करेगा और ए तो मिट्टी नल बनाया है। ते रब ने जो गुण दसिया हुए सी कि मैं इनू नाम सिखाएने। वो दे बाद आदम विच रूप हुगी ते आदम नू किया कि दस ते आदम ने चीजां दे नाम दसे। असमा। तो वो नाम असल विच सेंटर है ग्यान दी। इलम दी। खाली नाम जपन दे नाल इलम नहीं आ जानदा। करम कमाउन दे नाल इलम होनदा है। असी लाइब्रेरी दे विच एक फॉर्मूला सिखने या। लेकिन जदू तक असी ओस लिबाटरी दे विच जदू तक असी ओस फॉर्मूले नू अमल विच नहीं ले आवांगे। असी उनू समझ नहीं सकते। नाम जड़ा ओ एक लफ्स है। असी ओस लफ्स नो समझ नहीं ज़रूरी है कि असी ओस लफ्स दू अमल विच ले आवी। अमल विच ले ओना की है कि असी ये छट देए कि साइसे जड़ियों किनने बढाई है। फलसिफा किनने बढाया है। लिटरेचर किनने लिखिया है। सानू सारा कुछ पढ़न दी लोड है। जो भी लिखन हार नहीं हों सारे निके लिखन हार। उस इको वड़े लिख्यार दे ही पैदा कीपते हो इने ना। सो पिछे ते यसी सारे इकठे हो गए, जुड़ गए। सानू नाम दा जीवन अजादी देन दाए। तानू नाम दा जीवन अकलापे दे विचू कड लेन दाए। सानू लग दाए कि यह सब मेरे अपने में और मैं आप सब दावा। लिख नाम, नाम लिख, साला लिख, सिफ़त लिख हुन्ज़ दो सिफ़त दि गाल आंदी है ते सी सिफ़त दि गाल करने यहां वोडे जेडा अचाहत करने आँ के परमात्माई, रभे, खुदाई वाही गुरुए व ऐसाडे नल प्यार करते है। वसाड़े ते मेर करते है। एगोने एढसालाय फिर आसे देखां कि होने मेरे थे क्युंआ मेर कीती। उन्हें मेरी आखांच रोशनी दिती, उन्हें मेरे करनाज सनोती दिती, उन्हें मेरे बोलन जोगा बनाया, उन्हें मेरे कार पेरंट सत्या दिती कि मेरे किसे दा मुथाज नी बनाया, एह हो दा प्यार है हो दी मेरे, लिख अंत ना पारावार, हुन अंत और पारावार है ज इसना आसी अंत नू पढ़ने हैं ते जदू असी संगत देविच शबद पढ़े आते सानू नजम साब ने पढ़ाया और उना ने दस्या कि हाफिस बर्खुर्दार सड़ा शायर खुराना गुसरे है क्लासी की शायरी दा उना ने अंत दा लफ्स बरतिया है टीचे ले एजं यह जी तुसे मेरा अंत नहीं पा सकते है यहनी तो अनू मेरे जंडे दा नहीं पता लग सकते है टीचा हुन कुद्रत दा टीचा की है कुद्रत दा अंत की है ओ की असी पा सकने है नहीं फिर पार और उरार की है पार असी असी दरिया दे कंडे खलोते है या असी सड़क दे मैं परले पास जानए है। तो तु दुगा मैं परले पास रहे हों दुपासен। है हम inland मैं मैं में परले पासे जान है। सो उरार और पा देवे साड़ा विखन। किद्थे यसी खलोतने हुए और किद्थे खलोकि यसी विखर रह या। वो तु सो पता लगेगा पार और उरार दिवांड की। दर्यादे उरले कंड़े वाल capaz गभारlor या लई पर्ला गंड़ा पा रे। ते परले कंडे वालियां ले उरला कंडा पार है सो पार उरूरार की ये मो दा पाया पु लेखा जदू असी पूरी तयारी कर लेए ना लिखन दी लिखन ले मो फेर आगे ये नहीं कियोंने नहीं आणा उन्हें ते हर पल हर साद नाल साडे नाली रणे असा उन्हों हर पल ओही प्रोसेस हो दनाल करी जण जड़ा सी शुरू विच सी आई बनाण ले कीतास जड़ी विश है मो बणी असी हो दी शकल बदल के उन्हों कुछ होर करके ते फिर नालग्ये वरता देन ता मो मुक्णी है अन्तोर पारावारे जड़ा एदे विच सानू मो भसान दिये तुँ ऐस साल जम्या एन्ने सालदा हो गया कर साल गिरा जनम दे आड़ मना उन्हों जिन्दगी वद रही है यां कहट रही है असी कित्थो तुरे साथ कित्दर जा रहे हैं पर असी मुम्बतियां बाल रहे हैं असी केक खा रहे हैं यासी कि एक हुआ रहे हैं, यासी खुशी मना रहे हैं, एह खुशी ऐसी जीवन दे बाद्धे दी मना रहे हैं, अगर सान पता होगे ना, कि असल वेच ते कटदा शुरू हो गया है, जिस दिन जम्मे सा उससे दिन तो कटन लाग पिया है, तो एही मो है जड़ी सानू समझ नहीं आन देंदी, सानू पार और उरार दे विच बंड की रखती, फिर अगर साड़ी अंदर साड़ी कुल प्यार है, साड़ी कुल प्रीत है, प्रेम है, साड़ा सब्दिनाल रिष्टा है, ते कोई भी दूर नहीं है, दूर है ही कुछ भी पर अगर साड़ी अंदर वैर करो दे, ते फिर सब कुछ दूर है, फिर ते साड़ी लागई नहीं किसे लगना, हुन नहीं देखो कि किन्नी तयारी सानू शबद ने कराई, और फिर तयार करके, क्या कि बाबा, ए लेखा लेख जान, ए लेखा लिख, ते लिख जाने जिड़ा, उन्हों असी दोदरा पढ़ सकने है, एक ते एवे कि तूँ जाने अपनी रू, अपनी होंद, अपनी हस्ती, दिल, दिमाग, सड़त, तत, सड़ी सार, सब कुछ जान दे वे चौन दा है, या दे लिख, या फिर आए कि लिख जान, लिख के समझ, हुन लिख जान पढ़ना हमी बड़ा, बड़ा होर तरह दे माने देंदे, कि एक काम में जिड़ा की ऐसी सौन के करना है, एक काम में जिड़ा ऐसी लिख के करना है, दोना राई साधी समझ होर तरह बन दी, जिसना ऐसी ऐ शबद जिड़ा ऐनू पढ़ेया, ऐ होर सी, होन ऐसी गल करने है या, सुन रहे है या एक दूसरे को लो, ऐ होर है, जिदो ऐसी श्वबत ते पारी अग्ये जाके आप गाल करांगे गाल होर हो जाएगी सो जिननी करनी साड़ी वदेगी होननी साड़ी समझ वदेगी जान जान पचान में है ना साड़ी जान पचान होवेगी सो जिदो उसी कहने है बाबा ते तुसी देखो कि गाल कर अंदर टांग किनना प्यार दाए किननी मुहबबत नाले प्यार होएगा ते कोई गाल सुनेगा ना प्यार नहीं होएगा ते साड़ी गाली किसे नहीं सुनने बाबा ए लेखा लेख जान जित्थे लेखा मंगी है ते अगर लेखा साड़ी करनी है, अगर लेखा साड़ी प्रेक्टेस है, ते फेर जित्थे भी मंगिया जाएगा, ते करनी ते हरवेले साड़ी नाल हुन दिया, वो साड़ा निसान बनेगा, साड़ा चंडा बनेगा, साड़ा अलम बनेगा, वो साड़ा निशान होएगा, मत पहले वक्रे वक्रे टाब्रियां रेंदीया, वक्रे क्वर्बूनु पोटे हले। जोप्रे करい sessions करे लोग laufen 2 मिल ऊत्टि अकल प्रोलों। उनिशान चिहुंण। हमकिते सच निशान एं। जचा निशान एं耨 जणिकान नत्टि . कपड़े दा बनाया नहीं सच दै ते सच वो असी पहले वी एक संगध विच कार चुके हैं जिसना सी नजम साब दी संगध विच सच दी अर्थ पड़े ने जिसना नजम साब ने सानू सच नू खोल के समझाया है के सच वो होंद वो हस्ती है जड़ी दान करने पारू वजूद विच आंदी जदू असी दान करने या जदू असी कुछ देने या ते साड़ी होंद जो बन दी ये साड़ी अंदर जड़ी तब दीली आंदी ये वो सच है जदू असी कुछ लेने या और आपने कुल जमा करने या वो उस वकत साथी जड़ी हस्ती बन दीगी वो कूरे जदू आपने जमा कीते नू असी दान करने या देने या वो सच सो अगर ए सच दे सानू अर्थ सही हो गए ते फिर सानू नाम दे अर्थ भी सही हो जाने ते जी एसी साच और नाम नू समझ ले आते शबत ते आपने आप साड़े दिल चलाते जाणू एस सारे दा सारा अमल जड़ा सानू गुरु नारक ने दस्या कि ए जो तुसी शबत पढ़ दे ओपई विचार दे ओपई ये एमे नहीं बढ़ गए इना दे पिछे एक लम्मी का हाले इना दे पिछे एक मेनते इना दे पिछे सोच और सुर्थ दा एक लम्मा पांदे जिदे विचुएं लिखत निकली हुन अगे चलिए ऐसी ते अगला अंत्रा लिखता है जित्थे मिले वडियाएं सद खुशिया सच्चाओ तिन मुख टिके निकले जिन मन सच्चा नाओ फेर सच दी ते नाम दी गला आगे सच और नाम ओदू भणे यां जदू असी आपने अंदरू मो नू साड़ देता जिस आपने अंदर मो नू नहीं साड़ांगे असी बाहर जो सानू मों दियाने पिंगा शेहां उननू नहीं समझागे ति असी सच और नाम दे नाल नहीं जुड़ सकते असी इकाई नो नहीं पच्छान सकते असी आपने आपनी कवर देवेच जो वखरे वखरे कैद होई हो यहां असी ओदे चो भार नहीं निकल सकते कित्थे मिल दियां ने खुशियां आते चाओ वडियाई की यह सिफत, आदर, इज़त रिस्पेक्ट होन वडियाई की हैं असी वड़ा बनाने हैं एक बन्देनो चुकने यह स्टेज दे बठादेने हैं फिर असी कहने हैं जी फ़लाने साभ आयोईने, बड़े वड़े लिखारीने जी बड़ा काम करदेने जी एन अन दे किताब यहना ने ने किताब लिखी यह सी यह दे बारे दसना चाहरे हैं, सो हार बंदा ओन दा है, फिर ओदे बारे एक तक्रीर फर्मान दा है, हुन ओज इनने किताब लिखी यह स्टेज दे बहे के ते, काफी पुशी में सूस कर रही हुन दे, थोड़ी देर दे बात, जिवे ही प्रोग्राम मुख जान दा है, क्योंकि कन्ना ने सिफ़त सुनी सी अपनी, कोई खंटा, दो खंटे, और आपनी लिखत दिवी, हुन जिवे ही प्रोग्राम मुख जान ते कार पॉंचन तू पहले-पहले अंदर फेट चिंता बढ़नी शुरू हो गई, क्योंकि अंदर खोप एंड लग दी है ना, कि मेरी सिफ़त करने ना, वे किसे दूजे दी किताब चुक्कियों दी भी शुरू करते हैं, मैं गित्ते जावांगा, हुन एक बढ़ियाई दी शक्काले, और एस बढ़ियाई तुम मिली, खुशी दी शक्काले, असी किताब दी गल सिरफ एसली कर रहे हैं, क्योंकि लेखे दी गल हो रही है, तिल लिखत दी गल हो रही है, बाकी एनो, असी बाकी सारियाँ जिनियाँ में चीजा आने, बढ़ियाई वलियाँ ना, दे नाल जोड कि आपपे समझ सकने हैं, और ओ दे नाल खुशी भी मिली, सानू बढ़ियाई भी मिली, पर किन्नी देर, कंटा, दो कंटे, एक दिन, हफ्ता, किन्नी देर कोई किसे नू याद रख सकदा, असी योँ मांजेडे, अपने आपनू याद नहीं रख दे, तूजे नू कि मैं याद रखांगे, सानू ते अपना आपी चेते नहीं होंदा, ते दूजे नू कियों लगदाए, कि जी बाकी लोग मनू हमेशा याद रखांगे, हमेशा सिरफ सचने रणा है, हमेशा सिरफ नाम दे जीवण ने रणा है, अगर असी चानने याँ, ते शानू याद रखिया जाए, ते फिर शानू सच नाम दे नाल जुड़ना पवे, मिया महुमद बख्ष लिखते ने, लख हजार बहार भुसन दी, लख हजार बहार भुसन दी, खाको विच समाणी, लख हजार बहार हुसन दी, खाको विच समाणी, लापरीत मुहमद जिस्थी, जग विच रहे कहाणी, सो जग विच कहाणी रणी ये, प्रेम प्यार दी, पर ओस प्रेम प्यार दी नहीं, जिड़ा इक दा इक दे नाले, उस प्रेम प्यार दी जिड़ा हर हरदा हर लिए ओ दी सिफथ सलाए ज्ड़ी ओ दी वडियाओ हीी सानों खुशी दे सकती और ओ ऐसी खुशी एे ज्ड़ी साड़े सबकुल हमेशा रहन दी है ओ खुशी नहीं है ओ साड़ी सत्या बढ़न दी है ते शबत केहन दे कि ओ जिना दी अंदर सच नाम वस्या होयाए। उन्हाद दे चेरे देख कि ने शांत ने। तिके होये, हैरे होये। सकोन वेचने, अनन्द वेचने। ते जेड़े बाकी ने जेड़े आपणिगा वड़ियाईगा पे कर देने और आपणिगा वड़ियाईगा सुन्देने पे ओना नुवेख हार वेले चिंता और चुरे दे वेचन ओ मुख तु पता लगदाए कि अंदर किन्नी बेवसाईए क्योंके कूर ते जो शेक लोती होई हो सवाए बेवसाई दे और कुश्विसानों नहीं दे सकती करम मिलेता पाईए नाही गल्ली वाओ दुआओ गल अमल दी है गल प्रेक्टिस दी है सच नाम कमाण लेई सानू अमल करना पवेगा प्रेक्टिस करनी पवेगा जी असी अमल नहीं करांगे जी असी करनी नहीं कमावांगे सच करम नहीं कमावांगे ते बाकी ते निरियां गल्ला ने ते गल्ला जिनियां मर्जी कार लेगे दिन तू रात तू दिन बना लेगे थोड़ा रह गिया है फिर असी जड़े बाकी दो अंत्रे नहीं होना थोड़ा जल्दी कार देने हैं ताकि टाइम दे उत्ते खत्म हो जाए स्वारी डॉक्साप थोड़ा टाइम पांच मिनेट उपर हो जाएते हैं कोई गारी फ्रीज फेर इक आवे एक जाहे एक एक ओंदा एक जानदा है रख्या है नाव सालवार उन्सलार एक बढ़्डा परधान है राविखान वाला या अगू है ते जड़ा बढ़्डा मर्जीन आ रहा एक हुआ जड़ा आया उनने जाना थे है यह ते कदी होया यह न उस अचे जो आ के गया उन आम है जो आ के नहीं जा सकदा उसटी सच नाम दे कमाय करम है फिर इक उपाहे मंगते इकना वड़े द्वार इको ने जिना जीड़े मंगन वाले ने और इकने जड़े ओवड़े घरांवाले बण गे करो लेखा ए लेखा करो एस लेखा करन दि लोड़े अगए गेया जानिये विन नावे वेकार हुन किसे दा अउना या जाना वड़े वड़े ना रखना किसे दा मंगण वाला होना किसे दा देन वाला होना किसे दा वड़े घरान दा मालक होना ऐस सब चीजाने जेडिया ये मोन है अग्ये गिया जानी वेला लंगण दियो असी जो थन, माल, कार, पुर्खी बनाई की ओ सड़े आन वाले गुड़े पे नू रोख सक दिया असी जो भी जमा जोड कीती दुजियां दे नालत रो करके और दुजियां दा हक के जड़ाओ अपने कोल जमा करके की ओ सानू खुशी दे सकता है साड़े ले सुख मांड सकता है की साड़े ले मौत नू रोख सकता है नई ए लेखा करन दी लोड़े बाबा ए लेखा लिख जान लिख है लेखा तेन्नु सियाई भी बढ़ा गिती है मोनुक साके तेरे कोल भाव दा कलम भी आगिया तेरे कोल मत दा कावस भी आगिया तेरा चित भी लिखारी बन गिया तेनो टांग भी दास्तिता लिखन दा, होन लिख के दास्तों, भै तेरे डर अगला, भै ये जड़ा हो फिरानगी वी ये, और खौफ वी ये, हैबत किसे चीज़ के, दार अगला, अगला है जड़ा ये बड़ा वदिया लफ्स है, जिन्हों असी होन कहने न, सर प्लस, ये अगला है, वदू, एक्स्ट्रा, लोड तुम बाद जो वी ये, ओ अगला है, बाबा फ्रीद कुल है न, इकना आटा अगला, इकना ना ही लॉन, इकोने जना दे कोल किनने बढाई ये वांट करो लेखा, ते साड़ी अंधर जड़ा भै, जड़ा खौफ, जड़ी हैबत होन दी ये न, वो इको वज़ा तू होन दी, जदू असी किसे दूसरे दाल ले के कुछ खादा है, जदू असी किसे दूसरे दे नाल, जुलम और जयाती कीती, खप खप चिजे दे, ते दे विजडियो चिज दी ये, चिजना होन दे, जदूसरे कोई चीज हंड जण दीए, जड़ा तु आरा वखर्ण ओण शुरू हो जण दीए, ते सी कहने ये कपड़ा चिज गया है, ये में साड़ी दे चिज दीए, किस खौफ दे नाल? जो असी अपने आलत वाले सब कुछ होंदा वेख रहें जी असी ओदा हिस्सा माते तांकी ये जी असी ओस करनी चापना हिस्सा पाया है तांकी ये ते जे असी ओस को बार होके उनू वेख के ओदे बारे गल नहीं कीती असी जुलम नू जुलम नहीं आखिया साड़ा हिस्सा कित्थे वे नाओ जिना सुल्तान खान होदे डिठे खे मिटी ते सब ने हो जाना है जो मिटी तों बढ़िया होने मिटी नहीं होना ते होर की होना मिटी मिटी ते विच चली जान दी सो ए नाओ एज नाम है जड़ा की असी विहार दे विच नाम रखने हैं एक दूजे नूँ जान पचान ले नानक उठी चल लेए सब कूडे तुटे ने एस जहान दे अंदर एस मोद पसार दे अंदर जड़े कूड़े सांगे सांग जड़े कूड दे रिष्टे नाम दे नाल बढ़ाईए जड़े कूड दे रिष्टे शांगे बार निकल के सब दे नाल आपना रिष्था बढ़ाउए ते जीवन दा रंग और हो सकता है जीवन दा रंग बदल सकता है सो शबद सानू यह लगदा है कि शबद ऐसे पासे सानू टोरदाए पया कि तुसी अपनी जेडी मोय उनू साड के, कसा के, सियाई बणा के अपनी विचार ली दे कागस दे उपर प्यार दे कलम दे नाल, चित दे लिखारी नू लिखन देओ मै ना लिखे ओस साज नाम लिखे, ओस साज जीवन लिखे जेडा सानू उस इकाई दी पछान करावे जेडा मो दी दूई ने उसारे आए और ए ओ लेखाई जेडा सानू सबनू करन दी लोडे और एही लेखाई जेडा पिच्छे साड़े को बाबा फ्रीद ने कीता फ्रीदा चार गवाया हंड के चार गवाया सम लेखा रब मगे सिया तूँ आई यू के डेकाई और एही दूजे शबद विच गुरु नालक ने लिखिया रहन गवाई सोई के दिवस कवाया था हीरे जैसा जनम है कौड़ी पदले जा अंता धन धरनी धरे अंत न चाया जा अंत को चाहन जो गए आए अंत कवा अंत नो क्यों चाहने है अंत नो क्यों पाना चाहने है जो ऐस वेले साड़े कोल साड़े सामने है वे जो असी कर सकने है ओदे वाल असी थी आननी देंदे ते शबद सानू बार-बार बार उंगल पड़ दे ते सानू इधर लेके जान दे के आओ आओ एवेखो एवी ते अखर ने, एवी ते शबद ने, जिना नू पढ़दे विचार देयो पए, की असी हयाती विच कोई ये जही करनी नी कमा सकदे, जेडी असी मो नू साड़दे ये, साड़े कोल प्यार दा कलम होवे जिदे नाल असी लिखिये, जो लिखत दी गाल सानू हैं ते काले अक्खर ही ना, पर ओ काले अक्खर किसे नू जोड़न दे, काम कर दे ने और किसे नू त्रोड़न दा, अक्खर ओही ने, रांगवी ओही काला है, जो बाबा फ्रीद दोड़ा कहनदा है, फ्रीदा जेते अकल लतीफ, काले लिखना लेक, काले लेकना लेक, अपनड़े गिरिवान में सिर्नीवा कर वेक, मैं कौन होना मां दूझे दी करनी दे उत्ते उंगल चुपन वाला, कि मैंनो एजाजर दिती गई है, कि मैंनो रब्वनो एज भुगम दिता गया है, कि मैं दूझे नू निंदा माड़ा आखा, ओ मालेक चिने सानू पैदर कीता, जदू ओ सानू नहीं प्यान निंदा, ती असी तुसी कौन होने है, एक दूझे दी निंदिया करन माले, सो लिखत सिफत होवे, सलाह होवे, लिख नाम, सलाह लिख, का दा सच नाम दा, मेरा और तेरा नहीं, ते बहुत सोणी सबने गलबत सुन लेए जी, बहुत शुक्रिया, कोई बोलंच गलती होई होई होए ते उदिली माफी, एक नजम साब दी नजम है जी, लिखन दिबारे, वो असी चानने आ कि अधिनाल जोड कि असी सिरफ पढ़ देए, विचार फेर अगली वारी सेई, क्योंकि वकत हो गया है, लिख, लिख लेखा अन लिखेया, ओ लिख जो अजे तक लिखेया नहीं गया, कि में लिख लेखा आण लिखिया मल मजभ कि में हुलेया कि में वा विच खोर खुरी कि में जैर पाणी विच खुलेया मिट्टी अंप गई कि में हदूदना लगिया माल के चैरी चूँ रू बुत ओबड़ दो कि में कठे कोठी लाए लिख लेखा आण लिखिया किवे जणी खणी मल मजबू काफर थी गई वा किंच सा बनी किंच पाणी अम्रत होया मिट्टी रिजक थाई जी मिलन जियां कूँ आए किवे मुड उगडी जडी मत्थियों कसाई रिखा अन लिखिया लिख लिखा लिखनाई ते ए सब कुछ लिख लिखनाई ते सच लिख पिकाई लिख लिखनाई ते नाम लिख लिखनाई ते नाम दी सिफत सलाले क्यूंकि तेरी लिखत तेरी करनी है तेरा सोनन तेरी लिखत है तेरा बोलन तेरी लिखत है बहुत शुक्रिया जी कोई फोल्चु खोई ओए तयो देलेंगी माफी मेट बाद वाजीवा वाजीवा पोल्चु किमें उसके तो उसी इनना सुना किता है कि जी करता है कि बस इनू इस इत्रहीं मानें जा सके पर टाइम जड़ा हो सानु रोक लनद है मैं डाक्टर को नाम क लेंड तो पहला जै ग्यानी जी लेलमा होना यात बड़ी देर दखड़ा कि तो आप अब आगी ते वर्चूल है जी तुसी गल कर लो तो जैं मोलक है तुनको अन्म्यूट करें जी कि तुसी तो आड़ी माइक बंद है जी हाँ जी मोलक बिटा आन्म्यूट करो ग्यानी जी नूँ जो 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 करते हैं आप डाक्टर कुनाम को और जी तुसी आन्म्यूट कर लो जी वाइक जी का खालसा वाइक जी की बते जी बहुत वंडरफूल इंट्रिप्टेशन कीती है समाझ जी ने मैं आता हूना नो यही कहना भी यह तुसी और रिटरंट पेज दिए जी फिर अगले इशुदे मिच पब्लिश कर लने हैं बहुत-बहुत मुबारक है निवदि शब्दावली वाइक के तुसी दी इंटरिप्टेशन शब्दी कीती है थैंक यू वेरी मच जी वाजी बार थैंक यू जी के रागसाब शुट्रिया एक काफी लंबा लेख है कोई नि कोई कुसी है दो कहजार वर्ड तक पेज सक दियो नो प्रावलम जी पहले गुर्मु ग्याने जी डेखो मोलग नो काल करो प्लीज हां जी सर्दार हर्मिंदर सिंग जी तुसी गाल करो जी अन्मुट करके हां जी हां जी हां जी वाई खाल सा वाई जी फते सारे नू आसमा जी as always wonderful interpretation थवर्डी जड़ी है ते जड़ा message है जड़ा शब्दा तुसी बहुत ही powerful सी जड़ा जिसे तुसी मिठे प्यारे शवदावली बातके बोलने ना समुक नुक नवे कीता है जी बहुत बहुत हो जड़ातन भाद जनी वेर भी तुसी आया है, I got really fascinated जड़ी interpretation आदेना. मेरा जड़ा सुवाल है, बीज़ा जिधे जदों सच दी जिकर होंदा, नाम दा जिकर होंदा, इह लफज दे जड़े परवदगार दे लखाय कनी, तांके जड़ी रभी गुना दी, परवदगार दे जड़ी गुना दी बड़े आई है, वो जीवन दे वच जीव लेके आव करें तो बड़तों बेच ले आवे, ते खलकतनार सांज पावे, जमें तुसी प्रेम दी गल कीती है, सांज पॉन दी गल कीती है, एक ता ए है है, मिनु ए लगया है, यह मतलब है, ते दूसरा सी जड़ा सी शवदी लाइना इसे की, कर्म मिला तां पाई है, नाही गली है, है, जिए दूसरा सी जड़ा है, कर्म मेंज एक्षन नी, इसे कर्म एक्षन नी, इसे कर्म भी ओ परबदगार दी, रभजी दी, फजल, मेर दा बक्षिश दा है, उता जिकर सी, प्लीज एन्नों गलरीफाइ कर देओ, जहां हो सा दा, I might have misunderstood or misra, थेंकियू जी ठीके जी एसी दोनों तरह पड़ सकने हैं असी क्योंके नजम साब दी संगत विच पढ़न दाई तरीका सिख्या है कि किसे भी चीज नो बांग ना कीता जाए उन्हों हमेशा खुला रख्या जाए करम दा इक मतलब ते है वे सडी करनी सडी अमल करम दा इक मतलब ए मेर ओधी इनायत किसे दी देन शफकत सो करम दा मतलब प्यार वी ते सारे माने आग नाल जदोंसी पढ़ने आ ते ओधी फिर माने खुल जान देना ते मैंनू लगदे कि अगर लिखत एक ग्रन साब दी होवे बगत कबीर दी होवे शाह हुसेन बुल्यशा दी होवे जए ओ सारे आधे नाल खुल के सांज बढ़ान दी है ते यसी क्यूं ना सारे माने ने जड़ी औना नो नाल जोड़ के खुल के समझे ते तो आधी इंटरप्रटेशन मी ठीक है असी आधे औनू करम दे नाल कि जज होवे गामंगांगे ते मिलेगा ना सो साड़ा मंगणा भी ज़रूरी है एक करम साड़े को लोंदा है जड़ी साड़ी करनी है एक करम कुद्रत न होंदा है सो असी कहांदे ने कि जदू तक बच्चा रोवे ना मामी उनू दूद नी प्यांदी फिर इसी थीख पढ़या है जी बल्कल ठेक है ठीक है जी, थैंक यू जी एक मैं पुछना आपो लगे अभी जह तुसी ये चैट देवे जहां तुसी ये डाक्टर साचिदेश साफ ननुपे इडियो जड़ी तुसी लेख लेखा अन लेखे अजड़ा जड़ा नाजन साब जड़ी कोई मां भी शेयर काते हो वंडरफुल सीगी पर एक नाम लिखी नी जड़ी कही नी सुनी नी जड़ी सो जे वो पादेव तो बड़ा इस तो पहला के मैं डाक्टर काला सीजी लवा है सदार मोंसी जी ने चंदी का तो बड़ी अच्छी गाल लिखी है जी के हर बुला रहे अथे लिखन वाले नू पैन कादरी ज सीजी जी अच्छी जी वाद रहे अच्छी जी आच्छी जी आख जी डोसी तक मैं शमजन जी कोषिच किती है जिनने लिखे जिता की ये हुकम किसने के ना दुनिया चल रही है और मेरे करम जिडे ने उद्य होड़े मैं लिख दा है अपने आप जिस तीक न सिम्गा वा कि मत लहें कि आपनी मौन उसाड़ के शाहिश बना के तो मैं अपने लेख अपने लिखदाया और फिर उधे मताबक मेरे करम ये मेर में फिर में करदाया तो के जड़ी मेरे फिर लिखा झूक खाया मेरे उना करमा में मताबक basketball ना के ये मेरे मथे ये जमन तो पहला राबने नहीं लिखे यह मैं खुद कोशिश कर दम अपने आप लिखन दी, am I correct? जी, जी. मैं ठीक समझें, वाज यह थे करना जो तुछ इस दसन दे कोशिश किती है. जी, जी, बिलकुल. डॉक्टर सब गाल लेजे, कि कदी एंज होंदा है, कि दसन वाला थोड़ा दसता है, कि दे समझन वाले नूँ बहता समझ आ जलदा है. ओधी बजह हुंदी ए, कि सुनन वाले दी और समझन वाले दी हाजरी किन ने. ओ किनना हाजर है, किनना प्रेजन्ट है. तो हो सकते हैं, ऐस तो थोड़ा ही दस्या होगे ती तो आनू ज्यादा समझ आ गया होगे. बहुत बहुत शुक्रिया जी. बाके जिड़ा उन्होंने पुछे सेगा च्वाल करम दे बारे, मैं एनना के जुरूर ना एड करांगा तांडे, कि इट इज आलवेश इन ना कॉंटेक्स्ट उदा शबद, कि जिड़ा करम है, मेरा करम आ रहा हुआ, कि रब जी कृपा आ रही है, ओ शबद दे कॉंटेक्स देवेश आ जाना है, कि इननों मैं किस तरिके जना लेना है महा हूँ, तो शुक्रिया जी. थैंक्यू जी डाक्टर काला सिंग जी. स्दार फूला सिंग जी वो तो बलम मैं गल कहा देया थे, ते जी सामने लिखिया है, वाट अन इंक्रेडिबल गिफ्टिड लेडी वो अंटेंगल्स आवर इननर नाट्स विट इज. वाकिस हच्चा है, बिल्कुल ठीक है रहे हूँ, स्दार फूला सिंग जी गल करो तो सिंगी प्रीज. जी, बहुत है नंदा है, तुसीं बाबा फृरीज जी दा जिगर कीता दो तिन्वारी, उदे बारे स्वाल है कि स्विट ग्रम साइब जी तो बार फृरीज जी दी को रचना है, ते मसले शेख फृरीज बारे को जान करी है तो अनू, यह भी जारी. जी, मसले शेख फृरीज जी दे बारे कुछ किताबा लिखियां गेंगें, यह ने साड़े अथे वी, डॉक्त नभीला जी ने किताब जेडि यो लिखी है, थोड़ा, जेडि गुर्मुखेविट सी, ओनू और इंटरप्रेट भी कीता है, ते बाणी दिबारे जी क्यांदे ने कि कुछ है वे नहीं है बाराल असी हो ही पढ़ने है जो साड़े कोल गरंद साप तुँ आई है अच्क कोई पुछ बनानी चोटा सवाल बनाना और परो सवाल बारे एक कहानी बनानी जो सी मसले बड़े निए वीच एए जे यह एक चोटी लिए नहीं गाला सी दस देंडेनिया डीटेल नहीं कि एक ड्रावा हूंदे ना जेडा खेतना देवीच खड़ा करतेने ते जड़ा के प्रिंदे वगएरा उट जान पक्खी वगएरा उटन ओथे ना एक ड्रावाख लोता हो यह थी कोई चोर हो थू लंगी है कोई कनक चोरी करन ते ओ काट के जान लिया है ते ओ हस पे यह तो कहांदे तू क्यूं हसे आए फिर ओनुका हाणी सुना दाए कि ऐसरा प्रिश में अजे तक ड्रावा बढ़ा या खलोता हूं कि आज जो एन नी चोरी करना है ए तो सोच अगे तेरा की बढ़ना है सो एंच दिया कुछ मसले ने एक्जेक्ली एस पे लिए सड़ेज नहीं है ते ओ एन दिबारे ही इन डिटेल गल पाते जाए बहुत शुक्री ज तेंकियू ग्यानी जी ने उन आत्रेज कर ले आ है वो आगया सी अम ओले ते ग्यानी जी गल करो उन तुसी प्लीज हाजी डग सब मैं पिछली बरी जनों आए सान बीबी जी आश्मा जी ति मैंनों कैसे मेरी चोठी पहना है ति मैं समय दें कि इस जन्रीगी वेच मैं जिस तरीके नल इना ने शबत नू एक्स्प्लेइन कीता है ए सानू सोचंदी लोड है कि जदो बानी असी पढ़ दें और जदो बानी असी एक्स्प्लेइन कर दें साड़ा की तरीका की टांग होंदा है और इना ने जिस तरीके नल सानू ये समझाया है परमात्मा रह्म कर ते इननु लंबी जिंदगी देवे, ते एह हो जिये जडिये बिचारा ने उस अनु ए सुनाओ दे रहे, ते सानु मुका मिले के असी इननु सुन्दे रहे, बहुत-बहुत शुक्रिया पहन, तेंक यू. Thank you, Ganyanji. Thank you. Very nice. Very nicely said. Anji, G.B. Singh Ji, please. Anji, Anji. Dr. Qadri, beautiful. I just explained to you, I think we have no knowledge of how we can match. But just give you something on the side. Western philosophy, 18, 19, 20th century, 300 साथी लालो, जिरिये कि मैं काफी पढ़ी हैं, सारी नहीं कह साथा, पर ओधे विचे कोई भी Western philosopher ने, जिस तरीके ना, गुरू दा शबद है, गुर्बानी दा शबद है, एक कितनी अंदा हो जाओ? It's just an observation. ठीके ना, ओना अंदा है कि क्योंकि लिखता है इसे राइडिंग, एक क्या ऐसी चीज जड़ी गुरू ने लिखी है, क्या हिंदू शास्त्रा चाहिए कितनी जी हैगी, जी हैगी, जी हैगी, जी जी हैगी है जी चीज? जी हिंदू, शास्तर या ऊचीज जी पढ़िया नहीं जी. अब पर्दाव, जी हैगी, जी जी हैगी, जी हमाने लेकिन इन्सान दे नाल डिरेक्ली अनी क्मुनिकेशन है, जी जी उन नहीं मिलती, पिर अपनी बोली है इदा रंग हो रहे हैं कि बिल्कुल इंसान जड़ी जिन्दगी यह बार-बार डिसकस होई हैं बार-बार होई है कि सौंकी और खा के जिंदगी ना गुजारो सारा टाइम सौन और खानली नहीं है सारा नो एक एक पल दे और एक एक चीज दे पुछ होने हैं सौड़ी इस्लामिक सोच शाड़ी इसलामिक फिलोसफी साड़ी अपनी धरम दे पड़त तौड़ी आपरी पंजाब दी रैत्ल और पंज़ाभी क्लासिकल शारी दे पड़त वो सारियां जुड़के ही फिर ए इंटरप्रेशन जुड़ियो जो समझांती है वो बंदी है I got it. Thank you very much. Wonderful. Keep it up. अजी अर्वांसलाल जी, गल करो जी. हां जी, मेरी आवाज आ रही रही रहा? हां जी, जी यो. एना रही जो कर दो है जो शूटा स्वाल करना चाहना जौना, इस सिंद लेख रहा है आवे पारे को छोटी दस रहां ड़की कर सकते हो। हां जी टाल कै गाूनादा? अधिया जोग ने जायरे इत्वे पकस्तान दे विच ज्यादा कीरतन या ज्यादा गाना बजाना उन्ना सुनिया नहीं जानदा और फिरो पुराना क्यूंके गाना है उन्ते लोग फो अपना पॉप एजड़ा उन्नमा होगी सुन देने धे माड़े हलात विच ने छोटा जिना कारे उदे विची चार प्रामा दी फैमिली जड़ी और रहन दी गेगों बच्चे बच्चे आ निया शादियां हो कि ओवी फिर उत्ते हीने क्यूंके और कोई सौर्स नहीं है चोटे मोटे काम गवड़े कार रहे नहीं होना दे भाकि जी टेल असी होना दिता अनु दस्टिती सी फोन ते भी तो किसने ब्रदर आगए तो किरने वना चिर्डर में आगए वो काफी बड़ी फैमिली है जी मेरा खाल है कोई फुश असी लिखिया थे है ऐसी मैं फोन ते तो अनु दस्टा जी असी ठीक है डाट वी बेटर यहां जी फिर एते लेट हो जाएगा सारे अनु थैंक यू पाई रवान लाल जी थे थैंक यू पाई जी सराज जबीर सिंग जी गालक करो तुसी होन जी प्लीज प्लीज वाहिगर जी का खालसा बहुचिल पते बेर्णकार अर्समा जी बहुत बहुत शुक्रिया बहुत जग्धा ना कावाँ बहुत सारे वी बीरा पड़ाने कहे दिता है वक्ती कमी है बहुत चुछी तिनार समझाए है और ये शेवट देंदर बहुत सारा मेटाफोर है स्याइदा बराना लिखना कलम वो एक मेटाफोर है लेकिन आहम इंसान साथे बरगा जना जिना जिन्दी जिन्दी जिवने है उदे वेचे असी किसना हमच लेओना है असी काम कर सकते हैं चंगी काम के दूसरे मितना सब कर सकते हैं लोग का रिजद कर सकते हैं किसा मड़ा नी कर दे एई सोच रखने में सब इन्सान पर मातमा ने रब दे ब्राया है ने इना ख्याला देना लिए अपना जीवन रोजा जिवन रोजा सकते हैं अपनों याद कर द पसे सारी सिश्री नाम हैं तुसरी सारी नाम दा इसा है और जो भी सब्माने मिले आ खुरब आप कहलो बहु आप कहलो उसन नली याद कर सकदे आ पार्ट भी पड़ सके लेकिसे ज雅धा खुरसी की कर सकते हैं जो सब्म कि जो तुस्वी आप जी ने किया है एह मिश्ण सवाल मेरे साब नहीं होदा है कि असी प्रैक्टिकल जीवन चीजां किस ना मतले आई कि अगर सी आपने हिस्से दा काम समझने आ कि पूरा हो गया क्योंकि लिखत जिमें कदी भी पूरी नहीं होंदी हर वकत नमी दुनिया बन रही है साड़ी बॉड़ी दे अंदर हार वेले सेल टूट देने पर बंदेने पर ऐसे तरह जबूसी समझने आ कि असी चंगा कर रहे ह ते फेर एदे नाल सानू मंदेनू रोकन दी लोड़े जो गलत हो रहे आए ओदे नाल गल करन दी लोड़े क्योंकि जो गलत कार रहे आए ओवी ते साड़े बरगा जीए वो कित्थे फस्या होया है उन वो थूंकड़ी है सो असी आपने लेई आपने परिवार दे लोगां लेई या अपने चेड़े साड़े पहले रिष्टे ने मिया भीवी दाए माँ बाप ने पहेंड प्रा आने सो अग्मू बच्चे ने एक छोटा परवारे जड़ा एदे विष्थियां देनाल पूरा कर लिया असी अपना कार भी बना ले आपना future भी सेफ कर लेया असी अपनी आण वाली जणरेशन दा भी future जड़ा उन्हुं साम लेया हूं सणओ यह देखन दी लोड है कि होई किन्नी खलकत है, जिन्हों साब दी लोड है, हर पासियन, और ओह ही साधी लिखत होएगी, असी कोई राइटर नहीं है, असी कोई लिखारी नहीं है, कि असी बहुत वधिया लेख लिखने ने, ऐही साधी लेख बनने, असी छोटा-छोटा काम हर रोज, अपने जिन्दगी छिस्सा पांदेरवी, जिदू असी सोच रहे हैं, कि जिदू मैं, जिदू मेरे को ली करोड होएगा ना, ति फिर मैं उदे विच्छों लाख रुपया दान करांगा, ठी, होन ए, जिदू करोड जुड़ेगा, ति लाख दान होएगा, हो सकता है, पूली जिन्दगीच करोड ही न कि कुछ कर सकने है, मस्तन साड़े को ले थे बहुत सरे इंसिडेंट होंदेने, बिल्कुल तुसी कहलो, साड़े नेड़े कहा रहें, उथे एक कहलो के वाइलेशन, एक चड़ाये, कहार दे अंदर, कोई जुलम, जियाती, बी-बी दे उथे, हुन सारे कहार आले दूाले न असी एनना ते पुछ सकने हाना, कि ये ये तीम बच्ची दे हुते, हाथ चुकना, और एक इनसान नू ऐस हाथ तक जुलम करना, कि वो मरंद नेड़े हो जाए, कि ये इनसानियत है, ते ये जाती है, साड़े रिष्टे कीन है, साड़े आल दूाले दे लुगा देनाल, किन साड़े रिष्टा है, हाँ अगर रिष्टा होएगा, ते फिर असी भी हिस्सा पावाँगी, और फिर अगला बंदा भी उनू कबूल भी करेगा, कि हाँ ठी, के तुसी मनू रुकिया, मैं मन लेना, पर असी ते जान दे ही नहीं साड़े नाल वले काच कौन रहने, असी न साड़े काम कार ले तो जितने जुलम और जयाती हो रही है, असी उनू रोकन दी कोशिश करें, अजितने नहीं किया था काम हो गया है, लेकिन सौन है कि इनसान थी साली पहुंच कि लिको है, एक दारा लिम्ट नासीं लाकलों को नहीं मिल सकते रोज़ना जिंदगी देवि लेकर साड़ी पहुंच था लिम्टेड है ना, तो स्वाल ता सी गल कर ने सी ओ परमात्मा दी हो दा लेक लिख लिखे और जिखें, ओधेश मैं के वह आपने हमने रेलेट कर सकना, डेली लाइज दे विच्छ, तैस आलवेस इमेजर क्वेश्चिन, क्योंकि गुरु साब अधिमेटि ते करनी ते क्या है, करनी ते करनी ही ते करनी ही विच इविच भी विच इस सारा कुछ है, तो एक अल मैंनो उच्छिन लग दी जदेने, आछे लेक लिखे जान देने, उन्नो मैं प्रेक्टरिकल रूब जिए लेना आपने रोजवा जिदकी दिविच्छ, अधिमेटि जदकी आफने बलाइंगे, आपने लेक लिखे लेक सारा ने रेक लिखे लेक लिखे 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 लेकारविच ने बेस्टान ओटेंटि यूप उन्नुकित ना टिदेने, जभी तो ऑनकाति जदुना, प्लीखे ज़िच अधिटि निटल निन्टेने, जग अज बहुत कुछ नमा सिखनों मिलिया शब्दावली नमी मिली बानी नु विचारंदा टांग एक होर नमा टांग मिलिया ते होर बहुत कुछ सिखनों संकेट में एक डाक्टर कारा सिंग जी ने लेखा देगाल कीती थी मैं सिर्फ उनु गुर्वानी वी तुक नार लेट करके करांगा लेख साड़े कि लिखे जांदे ने कौन लिखता है दिन रात कमाइंड़ो सो आयो मत है जो असी दिन रात कर दे हां चंगा चाय माड़ा उस साड़े लेखे विच लिखे आ जानदा है पि दूसरी गर्खुने पहनदी का रेशन दी लेखा खतम नहीं होंदा कर दे रहना चाहिए है कुछ ना कुछ दूज्जियां वाशे करना चाहिए है बहुत कमाल दी गल एकुनानक जी आख देने आप जपाए अवरा नाम जपाव है जपन तो पाव सच आपने जीवन वीचियावे जूजिया जी इनानक जी बाणी नहीं आख देने बहुत तन्वाज पैंजी आप जीदा वाजुजी का खाल्सा वाजुजी की फते पर एक पुर्णा मेरे दिमाग वेचा रहा है कि जदो कादर किसे नू निवाज दा है ते चार चीजां उदी चोड़ी बेच पाके निवाज दिन दा है सूरत सूरत सीरत सैज ते अल्ला ने तो अनुचारे दे देती है यह जले हो दा बहुत बहुत अनुवाद पर एक थोड़ा जा विचार में तो अडिनल सांजा करना चाना तुछी क्यासी पर एलम नाम है पर मैंनु लगदा है कि नाम तो ही इलम परापत हुंदा है तो यह दुनना दे विच्छों उसर मोर कौन है इलम या नाम वाइक हुआ जी आसको जी जो जिनना सानु इलम मिलदा जाएगा उननी नाम दी समझांदी जाएगी ते जिननी नाम दी समझाएगी उनना सड़ा ज्यान वदेगा ते असी असी अन्त और पारावार्च ना जाईए जो है वे यसी ओनू एज़े टे समझ लईए के साड़े कुल ग्यान किनना है और ग्यान सानु नाम दी समझ किननी दे रहे है ते नाम दी समझ सानु ग्यान किनना दे रहे है की पहले ते की पिच्छों की अग्गे ते की पिच्छे अपनी आपनी समझ दे मताबिक असी बख चीज़ा होता है क्योंदी अश्माजी गरबाणी देवें जेड़ा मूलता था था नहीं असी नाम समझ देयां सो मेरी इंटरप्रेशन जा सामझे है पर इस नाम तो इस सारी है चीजा होंद बेचा हो निया है जे उस होंद नू सामझे ना होगे ता उदे विच्छ अन्वेल में चाहिद है ठीक है जी यह भी ठीक है बिल्कुल ठीक है शुक्रिया डाक्टर उंकासी जी आन्म्यूट कर लो प्लीज वाहिरो जी का खालसा वाहिरो जी की पते जी खासम की तुर्की बानी वीचे आसमा पहन जी वहलों मेशवास चते प्यार लई सलाम जी बहुत खुब सूर्ट उना ने गला किती है ने पच्छे पाश्या ने हर चीजा रूप बदल देता कि मैं उना ने लिखते जड़ी या मोनों बदल के मोनों मारन दी गाल नहीं की ती उना ने वहसे एक तरीका एक जोगत दासे थी कोई ओधा रूप बदल के से असी की पराप्ती कर सकते हैं कि मैं लेक लिख सकते हैं जे रबी विचार लिखे रभी लिख से लिखे बड़ा प्यारा किया रबदी तरह ही अमर भी हो जावाँगी रभी नाम जादी देंदा है रबी नाम जी कमाई ना जाक विछ तो हड़ी कहानी बन दिया है बहुत सच एक मैं बेंती में है गा मैं गुर्बानी जा विजा रखनी है ते अर्था नूझे गुर्बानी विया करना न सार समझ के कर लिए अर्थ जिरे ने पोर सार्थिक हो सकते ने तो कि सचे पाश्या तान्गुर अर्जन देव जी ने और पाई गुर्दास्टी ने जाद गुर्बानी संपादत कीती तो स्पेशल जेरी गुर्बानी पंजाबी विया करन नहीं और कोई व्याकरन नहीं गुर्बानी व्याकरन अपने आप विच उन्हाने एक अजाद एक वक्री व्याकरन है जो उन्हाने सिर्फ गुरुग्रम साहब जीरी बानी वास से यह बनाई सी कि ओधे विच फिट तरके थी देखलांगे तोड़े अर्थ जिड़े ने वह और खु गुर्बानी व्याकरन तुसी कह रहे हूं एक किताब दी शेप विच शिख विच रॉप बिच है वैजी अजीरी ने भी विच पर अपना शिख मिश्री कालजवादे ने थोड़ा पांफ़र्ट चाप्रिया होया और बहुत कुछी देटे मटीर रहगा है पराथर साब सण अब गुर्बानी व्याकरन तुछी तोड़ी याँ किया ते सौखे तरी के ना काफी काफी कुछ जड़ा है तो फ़लब दहएगा है ते छोड़ी छोड़ी यांगलना उदेना बड़े अर्थ निकर के आ जाने मतलब सहारी जिसे लगी होई या अंकर जिसे लगया होया है अब अधे अर्थ के में बढ़न जाने ने छिए डिए इन श्वयरी लगी हो या था अधे अर्थ की बन देने के मंचता है तो अर्थ की बन देने पिल्कुल सरल तरीके ना देती हो या समझी जा सकती है जी सदाती जिंदर सिंधी उस तो बार में सदाजी जिए जी नो लवागाजी अन्मूट करो जी सदाती जिए काल करो गाइब जी गाफाल साव बाइब जी की फदे डाक्टर असमा कादरी जी दा बहुत बहुत तर्वाद है उन्हें दी तर्जे बियानी जड़ी है वो बहुत खाबले थरीफ है और मैं उन्हें दी जो एक्स्प्रेशन है उदे चौह इक गल सोई सके हैं कि उन्हें दे अंदर गुरबादी विचार कर दे हैं कर दे हैं कर दे हैं बहुत सरलता और सह्जता आ गई है कि सहिपनादना अन्हें इतर अःर्द की तैं यह लाक्टर वांक आर्जे ने किया है किसैनों गुरबादी खास ओरते साम्जाहाव ब्हुत Посेंप बार्म एंसी गुरबार कर अंहें हम वो दे मताबक एक अकाल पुरुख है और फिर गुरु है और फिर सिक्ख है शिक्ख ने जो भी सिक्दा मतलब स्टूडेंट या सिख्यारती या जड़ा इस तर्मनों फालो कर दे हैं उनने जो कुछ भी प्राप्त करना है वो गुरु दे रही प्राप्त करना है अकाल प्राप्ति कर दे हैं तो इस शबद अंदर जो पाव सानों नजरांता है वो यह है कि गुरू दे अर्थ जड़ेहन वो ग्यान है ग्यान गुरू आत्म अपदेशो दी गाल जड़ी है गुरूमत वीच असाड़े सामने अंगी है तो असी गुरूनों मनफी नहीं कर सकते जी नहीं साजा करना चाहाँगा के असली साथ निबॉंड वाला पदार्त प्रभूदा नाम है जो प्रभूदी मेहरनाल गुरू तो मिलता है सरदारियां ते पाज़चाईयां इते ही तरहीं रह जान दिया है इन अदा मुलक कोड़ी भी नहीं पेंदा सारी जिंद्गी ही अजाई चली जानदी है, तान तेस जगत हम होँँ छड़के, प्यार नाल, परभू दी सिफ़त सला हिर्दे विच बसोनी चाह दी है, तो जो इते लिखे दी गल कई है, और परभू दी सिफ़त सला दी लिखे दी गल कई है, तो ही काम मांदी है अगे, जिते सादा जड़ा ल लबाव है तो एक वारी बहुत पेंजीदा तनौाद करदा है जिनने बहुत ही सर तरिके दनाल एक नमा पर एक जड़ा है शबदा समदेता है वाहिजी का खाद्सा वाहिजी थेंक यू जी थेंक यू श्राज़ जसमीर सिंग जी ओन टूजी गाल कर लो प्लीज जी मैंने एक दो स्वाल एक निका है स्वाल कि मैं डॉक्टर गार शिंग वास्ते है ते उनननों मैं पुछना चालना जी आप बर्फीले पाड़ां दिविच पैठ्छिव था ताट नहीं लगदी तेके ठंड लगदी थे फोटो आज पता है अनानदपुर सहाब दी फोटो आजी एनान और इसिक निया को दूट जीए तौसा ह ने पियारटी गलकीति है और भील भीलों मौ नहीं हो दो स्पेदे हो नहीं एडियो moderate-टे भीले थे बaste माल मह कुछ में लगदी थे तेके पियार नहीं हो सक्टार नुन牛ए क्राव सक्टा है जाने तोड़ा फरेगे प्यार विच और मोविच प्यार जड़ा ओ सब देनाल होनता है तो थोड़ा जिना सन लगदे कि जित्वे इकाई आजन दी एना उत्ते सन लगदे हों दूई जेडिये ना उनने ताही जाना है जे इकाई पकी हो गई ते अगर असी फेर दूई द चल गए तो फिर इकाई नहीं रंदी तो खेड एननी ही ये मो दी और प्यार थी लेक। इंधिर मेरा ज श्वाथ थीम्ही पैड़ है उसी सवाध लेकर मेरा प्यार जिद्व पहल शीन přेडी सीन ठीस। लेकि अरके गश्वम मेलं भी एंग insha एकाई नहीं इतने पेड़। यह एक है पिडिए यह दिए अगर प्राइब करना चाहने है जरूर अगर कोई बुरा ना मनाए के देखो एक बंदा एक चीज पढ़ दाए उन्नु जिनी समझ आई उन्ने सब्देनां सांजी कर ले उन्न जदू सानु जो समझ आई ना असी यह दिर्र्क्ल जादा बेतर बजाहें आदे कि आसी पहले सवाल करने है पुछने है तो आड़ी एदे पारे की राए वे फिर अगला बंदा दसता है तो आड़ी एवे तो मेरी एवे ते असी डरेक्टली भी दस सकने ही कि में नू जह लगता है ते ओधिनल मैं लग दे कि ओ समझ साडी ज्यादा वदे की ऐसी वकत जाया नहीं करांगे ज्यादा वदे की ज्यादा मस्भूत हो एकी जिस पीघी जेड़ा उसे पुछ रे सो कि साथ ऐख जिंदिगी विच आम देन दी शिकी कार सकने हां। गी पेस्टी ये लिएक एक सानु लग्ञथे के इ इन्सान जड़ा आग हवा मिटी पाणी तुु बंढेया एन ocत्षीए जिण लोगत का इंदर उया। क्योंकि असी उससे तुपढ़े हैं हवा कदी नहीं है पुछ दी कि मैं हुन एनने लोकान सा दे दिता है ते मैं आप भी लेले आए ते हुन मैं की करां मिटी नहीं पुछ दी तुसी मेरे चुम होर किन्नी की उगास करनी है बस कर देओ या मैं थाग गएगा मैंनू रेस्ट करना है या मैं हुन बुड़ी हो गईगा या मैं हुन बच्ची या या हुन मेरी जवानी है हुन तो मेरे कुल वेल नहीं है सो असी सानू सिरफ और सिरफ देखन दी जोग है यो फाइव एलिमेंट्स जिन दिन आल असी बढ़े है वो पंच तत जिड़े बार सब कुछ कर रहे ने और हर रोज कर रहे ने और वो लगातार कर दे चले जा रहे है वो साड़े अंदर वीन असी उनना नू अवे ही भरती है जिमें खुबरत ने उननो बढ़ाया है कि में बाल बढ़े जिदू असी निक्के सां ते असी हर वेले खेड़ते से ते असी होन मी खेड़ी है असी यह नो काम ना बढ़ाई असी जड़ी शबदी भी बिचार तोड़े सब्दे नाल कीती असी एन जी कीती के ईक पड़त है उस सब्दे नाल करने या ते कुछ कल्यां पढ़ के समझ आया आसी कुछ सब नाल गाल करके समझ आवेगा कुछ सब्दी सौन के समझ आवेगा सो फिर सानू लगदा नी कि किसे ने कोई अच्छा कमेंट कीता किसे ने कुई बुरा कीता किसे ने साढ़ी सिफत कीती किसे ने बदसिफती कीती फिर असी चीज़ां छुब आर निकल जाने जदु आसी खेडने या जदू आसी बच्चे होने ति जदु आसे वड़धे हो जाने या फिर उसी कम्मीं लाग़जाने ति मैं लेग्ढ़ culture बच सारे नू कहे रहे ना के इना ने कल प्रोग्राम रखे वाय जी गुर्बाने विया करने परे स्वेरे आठ वजे इस्टन स्टेंडर टाइम जिसने कोई लर्न करना होए तो वो दास्ते ने ना नू फोन करके ते उना वो तो नू जिंक जूम दा लिंक पर देंगे ठैंक यू राजिंदर भी सिर्जी काल करो मैं कहें इस इस दी लास देन वी बिल स्टाप दे प्रोग्राम जी का खासा वाहिगूर जी की फते असमा जी सलाम बहुत खुशी होई फेर मिलके जदों किसे भी पांडे दे भी चिदुद पाना होगे ते उपांडे नू साफ करना पेंदा है साफ करीद है ममूली जी अंगला ने पर याद नहीं रहती है आज तोड़ी गाल सुन के के वरका साफ होना चाहिए लिखन तो पहला सो ओ दिल नू गाल लगी कि किसे काम करने जरूर अपनी काबलियत अपनी त्यारी जरूर करनी चाहिए अपने आपने आपने साफ करना चाहिए इस दे काबल बनाना चाहिए कि सी हो चंगा काम कर सकी बहुत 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 शुक्रिया थैंक्यू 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 जजबी तुसी दुबारा फिर आर्थ खिरा के वैसे ही है जी कहना कुछ तुसी मैं मैं के लाओ से कह साथा जी जी आ देखिए जबीर सिंग जी कुछ कहना चाह रहे थे उस तो बातों से गल करो फिर में खरणा करहा थे जांक्यू थैंक्यू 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 अच्छ थैंक्यू गोल हो जानदा है फिर उचुबदा नहीं किसे नो ते असी सारी जिनगी ठुड़े आँच कड़ी है जिनने ठुड़े खादे ने जिनिया गाला खादिया ने ओना दे उत्ते चुप रहना सिखिया है ते ओ चुप अंदर रहे के विस नहीं बढ़ी है शुकर रभदा ओ जिसी कहना दुबारा कुछी आत खड़ा मैं जा मैंनी किता तो अनुम्हां जी ने जी सारी चलो थैंक यू सारा राजी इट ब्यूटिफुल प्रोग्राम तुड़े टाइम बहुत हो गया है मैं कोशिच कर रहा सिगा डेड़ गंटे बाद खत्म कर रहे फिर भी 10 कुमिट कि फॉल्ट हो गया है जी तो ओरी मैं मौफी चाहूना हो जाएगा ते मैं थैंक यू करना तो अड़ा सारे ना इनना टाइम कटके तुसी आयों मैं गल्दास देयां कि अगले हफ्ते तो टाइम चेंज हो रहे है पर इस्टन कोस्ता रिलेशन्शिप है ते जितो तक अग पैसे कोस्ता रिलेशन्शिप है उना टाइम उजी हो रहने है इसाधे पांच ते उद्द्र साधे आठ जिवे सद्दा एर्यजोना स्टेट डाइम नीचेंज इंगा इसकरके सद्द साधे छे वजे हो जाएगा इंडिया डा टाइम हो जाएगा छे वजे पाकिस्तान फिर वह बहुत ज्यादा टाइम हो जन्दा है ते इतर भी सांधी जड़ी मूवमेंट है विद्दा के को लोगा ने कर थोड़ा टाइम ज्यादा लानों दा काम थे एए वेरियस रीजन आगे पर इस दवेट हैपनस टू भी तो अगले वारी तो आपकां एक कंटा पहला मिला आगे ते डाक्र आसना जी फिर जेकर बहुत ज़्यादा मैं कैन लगा तुसी कहे रहना है तुछ कहीं जन्हां बहुत पर मन शांत नहीं हंदा जाता कि जो अंदर अबार उठ्वारे हैं कि यूँ है बिन एन एक्सिलेंट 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 स्पीकर पर मात्माने खुदा ने रब ने तो अनु एक ऐसी उनर बख्षी है, ऐसी स्किल बख्षी है, कि तो अडे लफज अड़े अंदरों निकल दे हैं, वो बिलकुल फुलानी तरह मिठे लग दे हैं, और यह आवाज भी मिठी, तो अडे हर गल किती हुई इन्हीं प्यारी लग दी है, तो अस इस तरह समझा सको, पर मात्मा ने की ता ता फिर तिन चार मिन नहीं तवाड़े दर्शन करांगे, ते एक वरी फिर एदाई तवाड़ा प्रोग्राम एंजाए करांगे, ते मैं इस तो बाद दसना चाहूना, कि अगली वारी जड़े साड़े स्पीकर हैगे, उना दा ना ह सरदार रविंदर सिंग जी, खोज गुर्बानी, वेस्ट विल ओहाइयो तो रहन वाले हैं, ते ग्रेजुएट है कि साइमन स्कूल आफ मैनेजमेंट, यूनिवर्स्टी अफ राचेस्टर, न्यू याग, उनना ने बहुत सरी किताबां, आर्टिकल बगारा लिखे हुए ह हैं, ते सब तो वना दी जड़ी देन हैं, सिख तरमनू, वे है कि उनना ने एक ऐसी वेबसाइट करेट किती हुए है, जिस अना है, खोज गुर्बानी, ये तुसी के एच ओ जे खोज गुर्बानी पाऊंगे, तो औरे विच सारा कुछ जो कर देया हूँ, आजन्द है, त पंजाबी, सो प्यारे वो जड़ो कर दी तॉनो टाइम लगे, सदार विंजर सिन, खोज कुर्बानी दा ए तुसी देख लो, ये विल बी आवर स्पीकर नेक्स टाइम, ते उना ने नाम बारे गाल करनी हैं, फदर डिटेल चे, इस सो कोइंसिडेंट के उना नहीं चार मिन पहला क्या सी, तो अडिना लहुन गाल हो इसी, बट टापिक आलमुस्ट हैपनस तो बी दा सेम, बट इने डिफरेंट परस्पेक्टिव, ते मेरी बेंटी तो अडिस सारे नो एई हो है, के ए प्रोग्राम सुक्सेस्फुल ता ही रह सकता है, के तुसी सारे एद्दा ही मेन वाले किसी नो जान दे हो जड़ा के इस इंट्रेस्चिल लेना चांदा होए, तो उनो जरूर को के एक वरी आगे सुन लवे, ते मेरा ख्याल है यह अच्छी चीज़ है, आफ्टर आल है ते चलो थेोराटिकल पर ए नालज बखश दा है, जड़ी के अगे किसी नो किसी वे ले भी इस तरह उनों स्टिमूलेट कर सकता है कि वो कोई ऐसी गाल करता हुए, जड़ी के तरम दी वी, सोशल स्ट्रक्चर दी वी, ते मौरल तरीके नाल भी, वो उनों होर स्मार्ट ते अच्छा बना सके, दैन बट एट परसन हैपनस तो भी नाल, सो मेरी हाथ जोड़के बिन्तियत वारे सारे नों, के प्लीज एप प्रोग्राम अटेंड करया करो, के आओ आपां सारे राल के हाथे जोड़के आस्मा जीदा तनवाद करिये, और सच ए ब्यूटिफुल प्रोग्राम, और लेट्स आल से ब्लेसें के मातमा नों लंबी उमर बखशे, ते एदा ही काम करी जान, ठैक यू वेरी मच, उन टाइम बहुत हो गया है, जिनना दी स्वेर हैं, और मैंनों परहा है, तुसी बच्चे नों स्कूल भी लिजाना हुनदा है, ते ओनों अई तुसी चड़े हो एस इंडिपेंडेंटली, बड़ा मुश्किल हो जानदा है पैंजी, ते वे तुसी बहुत हैं, ते देशा नाइट एँजाय करन, ते जिनना दी रहति आ रही है, वह अपनी इवनिंग दे नाइट एंजाय करन, वाहिगरुजी का खाल्सा, वाहिगरुजी का खाल्सा, नेक्स्ट टाइम, अगले टूस्ड़े, सढ़ा टाइम, टे वेंजडे, पा झाल